हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों आज महीने का पहला दिन है, यानी कि 1 मार्च 2019 और आज घरेलू गैस सिलेंडर पर और कमर्शियल गैस सिलेंडर को लेकर बड़ी खबर आई है। साथ ही में सरकार की तरफ से और भी कुछ बड़ी खबरें आई हैं जो कि देश के सभी नागरिकों को जानना बेहद जरूरी है। आपको बता दें, सरकार की तरफ से घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर और पासपोर्ट को लेकर, ड्राइविंग लाइसेंस को लेकर और पैन कार्ड को लेकर बड़ी खबरें आई हैं। यही सारी खबरें आज हम आपको अपने इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो हम आपसे पहले ही कहना चाहेंगे कि आप वीडियो को थोड़ा सा भी ना भगाएं और थोड़ा सा वक्त देकर वीडियो को ध्यान से एक बार आखिर तक पूरा देख लें। आपको बता दें, जो बड़ी खबरें आई हैं, अगर वो भारत के नागरिक को पता नहीं होगी तो उसे आने वाले वक्त में काफी ज्यादा परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। साथ ही में सबसे बड़ी बात कि घरेलू गैस सिलेंडर पर भी बड़ी खबर आई है, जो कि सभी घर की जरूरत होती है, क्योंकि हर घर में गैस सिलेंडर यूज होता है। तो, तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। लेकिन साथ ही में आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमारी मेहनत का फल है। दोस्तों पहली खबर के मुताबिक आपको बता दें कि सरकार की तरफ से पूरे देश के लिए एक अच्छी खुशखबरी आई है कि आप सरकार की तरफ से अपने बैंक खाते में दस हजार या साढ़े सात हजार या पांच हजार रूपए पा सकते हैं। आपको बता दें, सरकार ये पैसे आपको ऐसे ही नहीं देगी, बल्कि आपको एक छोटा सा क्विज खेलना होगा जो कि खुद सरकार खिलवाती है। आपको यहाँ पर 100 सेकंड के अंदर 10 सवालों के जवाब देने होंगे और जो भी सबसे तेज जवाब दे पाएगा उसके अकाउंट में सरकार की तरफ से दस हजार या साढ़े सात या पांच हजार रूपए दिए जाएंगे। सरकार की इस वेबसाइट के पेज का लिंक हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आप इसको अपने फोन में भी खेल सकते हैं और इसकी पूरी जानकारी आप वहीं पर देख लेंगे। बात करें दूसरे खबर की, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि वोटर आईडी कार्ड नहीं, इन 11 डॉक्यूमेंट से भी डाल सकेंगे वोट। जी हां दोस्तों, सरकार की तरफ से एक और बहुत बड़ी खबर आई है। आपको बता दें, इलेक्शन आने वाले हैं और जैसा कि आप जानते हैं, इलेक्शन में सरकार सभी को बोलती है वोट डालने के लिए। अभी तक ये होता आता था कि जिसके पास वोटर आईडी कार्ड होता था और जो जाकर वोटर आईडी कार्ड दिखाता था उसे ही वोट डालने दिया जाता था। लेकिन आपको बता दें, जो नई खबर आई है उसके मुताबिक अब आप पासपोर्ट से, ड्राइविंग लाइसेंस से, बैंक की पासबुक से, पैन कार्ड से, आधार कार्ड से भी वोट डाल सकेंगे अगर आपके पास पहचान पत्र उस वक्त मौजूद नहीं है। लेकिन कंडीशन यह है कि आपका पहचान पत्र बना होना चाहिए कभी ना कभी। बाकी आप इनमें से कोई सा भी प्रूफ दिखाकर वोट डाल सकेंगे। बात करें अगले खबर की, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि 7 मार्च को लॉन्च होगा एमआई का नया टीवी। कीमत है सिर्फ बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। जी हां दोस्तों, Xiaomi के global vice president Manu Kumar Jain ने बताया है कि कंपनी जल्दी एमआई एलईडी टीवी को लॉन्च करेगी, जो कि 32 इंच का होगा और जिसकी कीमत बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए होगी। इस टीवी की सेल फ्लिपकार्ट पर 7 मार्च से शुरू होगी। अब बाकी अधिक जानकारी एमआई की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए अब आपको बता देते हैं एक जरूरी खबर जो कि घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर है और उसके दाम को लेकर है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सब्सिडी वाला LPG cylinder दो रुपए आठ पैसे और गैर सब्सिडी वाला LPG cylinder बयालीस रुपए पचास पैसे महंगा हुआ है। जी हां दोस्तों, अभी पिछले दिन ही यानी कि 28 फरवरी की रात को।
घरेलू गैस सिलेंडर पर दो रुपए आठ पैसे की बढ़ोतरी की गई है, तो बिना सब्सिडी वाले पे यानी कमर्शियल सिलेंडर पर बयालीस रुपए पचास पैसे की बढ़ोतरी की गई है। इस बढ़ोतरी के बाद सब्सिडी वाला गैस सिलेंडर चार सौ पंचानवे रुपए इकसठ पैसे का हो गया है, जिसकी पहले कीमत थी चार सौ तिरानवे रुपए तिरपन पैसे। वहीं वहीं बात करें कमर्शियल गैस सिलेंडर की, तो वो बढ़ोतरी के बाद सात सौ एक रुपए पचास पैसे का हो गया है। तो दोस्तों ये बिल्कुल आज की ताजा खबरें थी और बेहद जरूरी खबरें थी। उम्मीद करता हूं इससे आपको काफी कुछ पता चला होगा। तो इसके लिए वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमारी मेहनत का फल है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दें अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.